नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 3 जुलाई 2022 के डेली News Analysis और The Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। अब देखिए, The Hindu में एडिटोरियल्स आज की डेट में छपते नहीं है, तो आज इफेक्टिवली ये बस ये Current Affairs ही बचा है। लेकिन मैं आपको एक चीज बता रहा हूं दोस्तों, अगले संडे से मैं कोशिश करूंगा कि इंडियन एक्सप्रेस के कुछ जो वीकली इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स है वो आपके लिए मैं यहाँ पे इंक्लूड कर दूं। प्लस संडे को The Hindu का जो साइंस एंड टेक का जो पोर्शन आता है, इसको भी ओवरऑल मैं कोशिश करूंगा कि पीपीटीज में इंक्लूड करवाऊं। तो अगले संडे से मैं ये जो एडिटोरियल डिस्कशन है थोड़ा होलिस्टिक कर दूंगा। आज की डेट में तो आर्टिकल्स लगभग शायद 6 या 7 ही हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, बेसिकली डेली News Analysis वाले हैं। टेक्निकली अब तक यही था कि मैं संडे को एडिटोरियल नहीं बताता था, रीजन बीइंग हिंदू आता नहीं है संडे को। लेकिन अगले संडे से थोड़ा बहुत इंडियन एक्सप्रेस के 2-3 एडिटोरियल आर्टिकल्स जो अच्छे होंगे और 1-2 आर्टिकल्स जो इंपॉर्टेंट होंगे साइंस एंड टेक के, वो मैं जरूर जोड़ूंगा आपकी डीप नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग के लिए। आज के लिए डेली News Analysis को कंटिन्यू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे आपके साथ जुड़ता हूं, Telegram Group में आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों ही मिल जाएगी। हो सके दोस्तों तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें। और ये जो editorial plus daily news analysis वाली कंबाइंड वीडियो आ रही दोस्तों, उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करिए। काफी एफर्ट लगता है इन वीडियो को बनाने में, तो if you can please share it with as much people as possible, because इससे यूट्यूब के एल्गोरिथम इन वीडियोस को और प्रमोट करती है। चलिए पहली न्यूज जो हम डिस्कस करेंगे वो है कि उदयपुर केस के बाद अमरावती में जो किलिंग हुई है इसको लेके एनआईए ने प्रोब ले ली। मैंने इस किलिंग के बारे में अपनी रिसेंट एक वीडियो में बताया था। उमेश कोल्हे जो कि मेडिकल स्टोर के मालिक थे, वो मेडिकल स्टोर बंद करने के बाद अपने टू व्हीलर पे और साथ में एक और टू व्हीलर था जिसपे उनके बेटे संकेत और उनकी वाइफ बैठी हुई थी, इनकी बहू बैठी हुई थी। एकदम से एक जगह पे आके जो उमेश कोल्हे का स्कूटर था उसको कुछ लोगों ने ब्लॉक किया, आया और उनके गर्दन पे चाकू मार के चले गए। अभी initial, initial investigation preliminary report से यह पता चल रहा है कि इनको इसलिए टारगेट किया गया है क्योंकि इन्होंने नुपुर शर्मा के सपोर्ट में स्टेटमेंट दिए थे। तो जो लोकल रेडिकल मुस्लिम्स हैं उन्होंने यहाँ पे इनको टारगेट किया है मारने के लिए। पाकिस्तानी एंगल इसमें कितना है ये एनआईए के इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चलेगा। फिर अगली न्यूज, लिबियन पार्लियामेंट में प्रोटेस्टर्स घुस गए और बवाल मचाने लगे, तरखाट यहाँ पे मचाने लगे। हुआ क्या है, देखिए लिबिया में जब से ये जो मुअम्मर कद्दाफी था इसको हराया गया, उसके बाद से ईस्ट और वेस्ट की एक क्राइसिस शुरू हो गई है लिबिया के अंदर। ठीक है, तो इस क्राइसिस को थोड़ा समझाऊंगा। वैसे इस क्राइसिस के बारे में मैंने पहले एक वीडियो बना रखी है, उसको Current Affairs वगैरह में मैंने समझा भी रखा है, हल्का फुल्का यहाँ पे आपको और आइडिया दूंगा, ठीक है ना, और आगे बढ़ेंगे। फिर save Chekkurunji from climate change, basically Chekkurunji क्या है, अभी रिसेंटली क्यों न्यूज में इसको देखेंगे। फॉनल डाटाबेस में हमने कितना फ्लोरा और फौना जोड़ा है 2021 में, इसकी बात करेंगे। ऐसा बताया जा रहा है कि फॉनल मतलब जानवर की स्पेशीज 540 बढ़ी है और प्लांट्स की स्पेशीज लगभग 315 बढ़ी है, इसको देखेंगे। फिर क्लाइमेट क्राइसिस के रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है, इसको यहां पे समझेंगे। और उसके बाद इंडिया और यूएई ने first round of trade negotiations को कंक्लूड किया है, इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। तो इतनी न्यूज में बहुत डिटेल में आपके साथ देखने वाला हूं। वर्ड ऑफ the day देख लेते हैं, फोर्स मेजोर।
What is force majeure? ये है unforeseeable circumstances that prevent someone for fulfilling a contract, irresistible compulsion और सुपीरियर स्ट्रेंथ। बेसिकली आपको कुछ करना था, अब आप वो कर नहीं पाए, आप उन वजहों से नहीं कर पाए जो कि आपके कंट्रोल के बाहर थे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपको अपनी कंपनी की तरफ से यूएसए में जाके एक प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करना था और बीच में कोरोना का पैंडेमिक आ गया, तो सब फ्लाइट वगैरह बंद हो गई, वीजा रद्द हो गया, तो आप यूएस नहीं जा पाए। उस प्रोजेक्ट पे काम करना जरूरी था आपके फ्यूचर के लिए भी, आपकी कंपनी के लिए भी, बट आप कर नहीं पाए, तो आप अपना कॉन्ट्रैक्ट फुलफिल नहीं कर पाए। तो क्या है फोर्स मेजोर? बेसिकली आपके सामने एक ऐसा कंपल्शन आ गया जिसने आपके विल पावर को रोक दिया। ऐसे केसेस में war, terrorist attack, epidemic, pandemic, इस प्रकार की चीजें आती है। Death, labour strikes, riots, property theft, act of God, natural results, इस तरीके से। अब नेचुरल डिजास्टर आ गया, प्लेन क्रैश हो गया, तो ये क्या है? फोर्स मेजोर है। मतलब कुछ ऐसे फैक्टर्स जो कि ऑब्वियस सी बात है आपकी कैपेबिलिटी को रिस्ट्रिक्ट करते हैं। तो समझ में आ गया फोर्स मेजोर। चलिए पहले न्यूज पे चलते हैं। After Udaipur case, NIA to take a probe into Amravati killing. तो भैया 21 जून को एक फार्मासिस्ट को अमरावती में मारा गया और ऐसा कहा जा रहा है कि इसको भी इसीलिए मारा गया क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की स्पोक्स पर्सन नुपुर शर्मा को इसने सपोर्ट किया था। कन्हैया लाल का जो मुद्दा है ना दोस्तों, ये एकदम से इतना वायरल इसलिए हो गया क्योंकि जिन मुस्लिम्स ने कन्हैया लाल को मारा था वो ब्रैग करने लगे वीडियो बना के, अपने साथी के घर पे गए, ऑफिस में गए और वहां पे जाके वीडियो बना के डाल दिए और मोदी जी को यहाँ पे धमकी दे दी, तो एकदम से वो फेमस हो गए। आप जस्ट इमेजिन करो कि अगर वो वीडियो बना के ब्रैग नहीं करते तब क्या ये चीज वायरल होती? और आपको क्या लगता है कि उन्होंने वीडियो बना के ब्रैग क्यों किया? अपने दिमाग से ब्रैग किया होगा क्या? उनको बोला होगा उनके पाकिस्तानी हैंडलर्स ने कि जाओ वीडियो बनाओ, जाओ बताओ। क्योंकि देखिए क्या होगा ना, अब जैसे कि अमरावती में भी किलिंग हुई, अब अमरावती में किलिंग अगर नुपुर शर्मा को सपोर्ट करने की वजह से हुई, 21 जून को इवेंट हुआ और पॉपुलर मीडिया में इतना कवर नहीं हुआ, लेकिन जब ये उदयपुर वाला इंसिडेंट हुआ तब वो पूरा मीडिया में आया। रीजन बीइंग कि ये दो गधे पूरे स्क्रीन पे आके सबको सब कुछ बोल रहे थे कि देखो हमने ऐसा कर दिया, और ऑब्वियस सी बात है इनको ऐसा बोलने के लिए बोला होगा इनके हैंडलर्स ने जो कि पाकिस्तान के अंदर बैठे थे। मतलब एक ऑर्गेनाइज तरीके से चीजों को प्रमोट करना यहाँ पे जरूरी था। तो क्या सच में जो अमरावती में किलिंग हुई है इसमें भी कोई पाकिस्तानी एंगल है? इसलिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को यहाँ पे ये केस हैंडओवर कर दिया गया है यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा। श्री उमेश कोहले जी को 21 जून को मार दिया गया। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये अपनी दुकान बंद करके निकल रहे थे अपने बेटे बहू के साथ और उनकी टू व्हीलर को रोका गया और उनको यहाँ पे स्टैब कर दिया गया। सात लोगों को अरेस्ट किया गया अमरावती के अंदर। एक एलेज्ड मास्टरमाइंड है इरफान खान, जिसने ओवरऑल शायद इस किलिंग की वो क्या मतलब प्लानिंग वगैरह की है। सीसीटीवी फुटेज भी यहाँ पे मिला है।
उमेश कोले के ऊपर इल्जाम क्या था कि नुपुर शर्मा को सपोर्ट करने वाले एक मैसेज को इन्होंने कैसे व्हाट्सएप ग्रुप में सर्कुलेट कर दिया जो कि ओवरऑल मुस्लिम्स को बिलोंग करता था। तो ये ओवरऑल जो मुद्दा है काफी बड़ा हो रहा है और देश में कहां कहां पे ऐसे केसेस हो रहे हैं, इंटरनेशनल टेरर ग्रुप्स का इसमें कितना हाल है, इसको देखें। क्योंकि देखिए इंडिया को बॉर्डर से और सीधे चैलेंज करना बहुत मुश्किल है। इंडिया की आर्मी बहुत स्ट्रांग है, बॉर्डर से कोई भी चैलेंज करेगा इंडिया इतना खतरनाक जवाब देगा कि भारी पड़ जाएगा आपके ऊपर। इस समय पे ना चाइना ना पाकिस्तान की औकात है ओवरऑल इंडिया के बॉर्डर से हमारे ऊपर किसी प्रकार का अटैक लॉन्च करने की। पाकिस्तान ने पिछले तीन चार साल में जो भी कोशिश की है खतरनाक जवाब मिला है। पाकिस्तान स्ट्रेटेजिकली भी हारा है, इंटरनेशनल इमेज में भी हारा है और ओवरऑल जब हमारी फोर्सेस घुस के मारती हैं उसमें भी वो हारते हैं। तो उनको शायद ये समझ में आया होगा कि इस प्रकार से अटैक से अच्छा है कि छुप छुप के अटैक करो, इन्फिल्ट्रेशन कराओ, कुछ लोगों को रेडिकलाइज करो और ग्राउंड लेवल पर अटैक करो। तो एक नया मोड ऑफ वॉरफेयर यहाँ पे पाकिस्तान ने खोल दिया है जो कि सीधे आर्मी से नहीं टकराता, हमारे इंडियन सोसाइटी के एथोज और कल्चर से टकराता है और इसको काउंटर करना बहुत जरूरी है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की बात की जाए तो इसका एस्टेब्लिश किया गया था इकतीस दिसंबर 2008 मुंबई टेरर अटैक्स के बाद, जो कि 26 नवंबर 2008 को हुए थे। एलीट एजेंसी इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन ऑफ ऑफेंसेस को देखती है जो सोवरेनिटी, सिक्योरिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया को अफेक्ट करते हैं। एटॉमिक और न्यूक्लियर फैसिलिटीज को प्रोटेक्ट करना, high quality counterfeit Indian currency को रोकना फैलने से, इंटरनेशनल ट्रीटीज, एग्रीमेंट्स, कन्वेंशंस और रेजोल्यूशंस ऑफ यूनाइटेड नेशंस को इंप्लीमेंट करना, टेरर को कॉम्बैट करना इसका ऑब्जेक्टिव है। ये आप कह सकते हो central counter terrorism law enforcement agency है इंडिया की। ठीक है, एक्सक्लूसिव लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को रोकने के लिए भी यहाँ पे एनआईए काम करता है। एनआईए का मैंडेट एक्चुअली में बहुत बड़ा है। जैसे कि क्या है, पहले left wing extremism Maoist threat को रोकने के लिए इंटेलिजेंस ब्यूरो था और एक्सटर्नल थ्रेट्स को रोकने के लिए रॉ था। यहाँ पे अब एनआईए आ गया। एनआईए रॉ आईबी दोनों से ज्यादा ताकतवर हो गया और एनआईए इंटरनेशनल टेररिस्ट थ्रेट्स और domestic terrorist threats, internal security threats दोनों को टैकल करता है। जीएस पेपर टू थ्री में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है इंडिया और ईयू का ट्रेड और इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट। पहले round of negotiation India EU के ट्रेड और इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट के हो चुके हैं। इसमें ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के ऊपर भी बातचीत हुई। एक हफ्ते तक ये निगोशिएशंस हो रहे थे हाइब्रिड फैशन में, सामने सामने भी लोग मिले और वर्चुअली भी यहाँ पे लोग मिले। 52 टेक्निकल सेशंस हुए यहाँ पे, 18 पॉलिसीज फॉरेन ट्रेड एरिया के, फ्री ट्रेड एरिया के, सेवन सेशंस इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन के और ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस भी यहाँ पे डिस्कस हुए। और ब्रसेल्स में सितंबर 2022 में सेकेंड राउंड ऑफ नेगोशिएशन होंगे। इन नेगोशिएशन को लॉन्च किया श्री पीयूष गोयल साहब ने, जो कि कॉमर्स और इंडस्ट्री के मिनिस्टर हैं, और यूरोपियन कमीशन के executive vice president mister Valdis Dombrovskis ने। ब्रुसेल्स में आखिरी महीने लॉन्च किया गया था। एक हफ्ते के नेगोशिएशंस हो चुके हैं। अगले हफ्ता का जो नेगोशिएशन, जो सेकंड राउंड ऑफ नेगोशिएशन है, वो सितंबर 2022 में ब्रसेल्स में होगा। देखिए ये नेगोशिएशंस बहुत जरूरी है। अभी तक इंडिया और यूरोपियन बीच यूनियन के बीच में कोई भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं है। इस प्रकार के जो नेगोशिएशंस होते हैं ना, वो एक पाथ ले डाउन करते हैं, एक रास्ता बनाते हैं फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के लिए। और इंडिया अगर यूरोपियन यूनियन के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लेता है, ये हमारे लिए एक विन विन सिचुएशन होगी।
अगर इंडिया का बायलेटरल ट्रेड देखो आप यूरोपियन यूनियन के साथ तो वो है 116.36 बिलियन यूएस डॉलर्स 2021-22 में। और 2020-21 में पूरी दुनिया का ट्रेड थम गया था, इंडिया की इकोनॉमी कम हुई थी, लेकिन 2021-22 में 2020-21 के रिस्पेक्ट में 43.5 परसेंट बायलेटरल ट्रेड बढ़ा है इंडिया ईयू का, और आगे चांसेस बहुत ज्यादा और ये बहुत ज्यादा रेवोल्यूशनरी तरीके से बढ़ सकता है अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हो जाता है। बट इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में बहुत से आप कह लो प्रॉब्लम्स है, जैसे कि इंडिया के एग्रीकल्चर और फूड प्रोडक्ट्स यूरोपियन यूनियन के मार्केट में बिकेंगे तो इनकी क्वालिटी चेक्स किस प्रकार से होंगी, किस हद तक इंडियन मासेस को यूरोपियन यूनियन के मार्केट्स का एक्सेस मिलेगा, कितनी आसानी से हमारे जो स्किल्ड पर्सन है वो यूरोपियन यूनियन के मार्केट में जाके काम कर सकते हैं, कितनी कम इंपोर्ट ड्यूटी में यूरोपियन यूनियन का सामान इंडियन मार्केट में आके बिकेगा। ये कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिनके ऊपर डिटेल्ड डिस्कशंस की जरूरत है और वो डिस्कशंस यहाँ पे जारी हैं। देखिए, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है यूरोपियन यूनियन यूएस के बाद, और second largest destination of exports भी यूरोपियन यूनियन ही है इंडिया के एक्सपोर्ट्स के लिए। ओके, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। इंडिया के एक्सपोर्ट्स को एक्सपेंड करना और डाइवर्सिफाई करना, इसके लिए यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड यूनियन बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर इंडिया को चाइना को टक्कर देनी सप्लाई चेन्स में तो यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड यूनियन बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो ट्रेड नेगोशिएशंस हो रहे हैं प्लान्ड वे में, बैलेंस्ड वे में, कॉम्प्रिहेंसिव वे में, ब्रॉड बेस्ड वे में, फेयरनेस और रेसिप्रोसिटी को ध्यान रखते हुए। GS paper two international news में ये चीज आपको काम आएगी। फिर भाई अगली न्यूज है, India adds 540 species to its faunal database. देखिए क्या हुआ, 2021 में इंडिया ने 540 स्पेशीज जोड़ी अपनी फॉनल डाटाबेस में। फॉनल डाटाबेस समझ रहे हो ना, मतलब कि जो हमारे एनिमल स्पेशीज हैं उसकी बात हो रही है। और लगभग 315 हमने स्पेशीज जोड़ी फ्लोरल डाटाबेस में, मतलब जो प्लांट स्पेशीज है। ये 2021 की बात हो रही है। तो 540 स्पेशीज एनिमल डाटाबेस में जुड़ी है फॉनल डाटाबेस में, तो टोटल फॉनल स्पेशीज कितनी है इंडिया के अंदर, एक लाख तीन हजार दो सौ अट्ठावन। और 315 स्पेशीज फ्लोरल डाटा में जुड़ी हैं, तो अब कितनी total floral plant species India के अंदर, पचपन हजार अड़तालीस। जो 540 नई फॉनल स्पेशीज मिली एनिमल स्पेशीज, इसमें 406 न्यू डिस्कवरीज हैं और 134 न्यू रिकॉर्ड्स हैं इंडिया के। मतलब ये स्पेशीज बाहर मिलती हैं बट इंडिया में नहीं थी, इंडिया के अंदर आ गई हैं। 13 नए जेनरा यहाँ पे डिस्कवर हुए हैं। लगभग एक स्पेशी मैमल की है, 35 रेप्टाइल्स की और 19 स्पाइसेस की है। एक नया मैमल स्पेशीज क्रोकिडूरा नारकोंडामिका मिला है, एक व्हाइट टूथ श्रू है ये, Narcondam islands of Andaman and Nicobar islands में मिला है। तो ये कुछ ऐसे नाम है जो कि आपसे वन लाइनर में पूछे जा सकते हैं किसी भी एग्जाम में, ना केवल यूपीएससी, बाकी हर एग्जाम में, करंट अफेयर हर एग्जाम में आती है, ठीक है ना। फिर 2021 में एक रेप्टाइल की डिस्कवरी हुई जिसका नाम है बोएगा विटाकेरी, जिसको आप विटेकर्स कैट स्नेक बोलते हो। ये भी तमिलनाडु के वेस्टर्न घाट से पाया गया। ओके, जो सबसे ज्यादा न्यू डिस्कवरीज हुई है वो हुई है फॉनल ग्रुप हाइमेनोप्टेरा से। ये ग्रुप ऑफ इंसेक्ट्स है जिसमें सॉ फ्लाइज, वाप्स, बीस, एंट्स, ठीक है ना, ये सब पाए जाते हैं। अगर आप देखो तो एक दशमलव ज़ीरो तीन लाख स्पेशीज है फौना की इंडिया के अंदर। ये कंट्रीब्यूट करते हैं इंडिया की 6.1 परसेंट ऑफ़ फॉनल डाइवर्सिटी। 315 टैक्सा ऑफ़ फ्लोरा है इंडिया के अंदर, जिसमें आप कह सकते हो नए मिले हैं। 298 स्पेशीज हैं और 17 इंटर स्पेसिफिक टैक्सा हैं। टोटल कितने हो गए? 315 हो गए। तो अपने नोट्स में ये इनकॉर्पोरेट कर लीजिए कि 2021 के अंदर इंडिया ने 540 नई एनिमल स्पेशीज को अपने फॉनल डाटाबेस में जोड़ा है और 315 नई प्लांट स्पेशीज को अपने फ्लोरल डाटाबेस में जोड़ा है। अब इसमें कुछ वैस्कुलर हैं, कुछ नॉन वैस्कुलर हैं। किसकी बात हो रही? फ्लोरल की। तो वैस्कुलर और नॉन वैस्कुलर प्लांट्स में फ़र्क क्या होता है? जो वैस्कुलर प्लांट्स होते हैं उनके अंदर एक वैस्कुलर टिश्यू होता है जिससे वाटर, मिनरल्स और न्यूट्रिएंट ट्रांसपोर्ट किया जाता है। नॉन वैस्कुलर प्लांट में कोई भी वैस्कुलर टिश्यू नहीं होता है। ये जितनी भी डिस्कवरीज की गई हैं बोटानिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया से, 28 प्रतिशत डिस्कवरी वेस्टर्न घाट्स और नॉर्थ ईस्ट रीजन से हुई है। स्टेट वाइज एनालिसिस देखी जाए तो सबसे ज़्यादा केरला से हुई है, इक्यावन टैक्स उसके बाद महाराष्ट्र और फिर अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश आता है नॉर्थ ईस्ट में और केरला आता है आपका वेस्टर्न घाट्स में। हालाँकि महाराष्ट्र से भी बहुत से यहाँ पे नए स्पेशीज और बायोडाइवर्सिटी मिली है। बायोडाइवर्सिटी जीएस पेपर टू में चीज आपको काम आएगी। अगली न्यूज क्या है भाई? Climate crisis rise by two percent can damage earth species. देखिए ग्लोबल एमिशंस बढ़ते जा रहे हैं और ये हमारे प्लेनेट को आगे आने वाले समय में कई डेकेड्स तक हीट करते रहेंगे। पेरिस एग्रीमेंट का जो टारगेट है डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड से दो डिग्री सेंटीग्रेड का, ये ओवरशूट हो जाएगा। लेकिन एक्सपर्ट्स का ये बोलना है कि ये ओवरशूट हो जाएगा दो डिग्री से और फिर स्टेबलाइज होकर दो डिग्री के नीचे आ जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो टेम्पररी ओवरशूटिंग हो रही है, ये जो दो डिग्री सेंटीग्रेड का इंक्रीज है, इसके ऊपर जो जा रहा है हमारा टेम्परेचर, इस ओवरशूटिंग के क्या चेंजेस होने वाले। अगर ये ओवरशूटिंग मान लीजिए टेम्परेरी भी है कि जो हमारा टेम्परेचर है अर्थ का वो दो डिग्री से ज्यादा बढ़ गया प्री इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन टाइम से, और फिर वो दो डिग्री से कम हो गया थोड़ा सा, तो ये जो टेम्परेरी ओवरशूटिंग हुई इससे क्या फर्क आएगा? इससे खतरनाक फर्क आएगा। पहले ओवरऑल इस बात में क्लैरिटी नहीं थी कि इस टेम्परेरी ओवरशूटिंग से कितना ग्राउंड लेवल पे इंपैक्ट आएगा, लेकिन ये इंपैक्ट बहुत ज्यादा बड़ा होने वाला है। ऐसा बताया जाता है कि जो टेम्परेरी ओवरशूटिंग होगी दो डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा की, इससे वेव्स आएँगी इरिवर्सिबल एक्सटिंक्शन की। दसों हजार स्पेशीज यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएँगी हमारे अर्थ के नक्शे से। तो अगर ह्यूमैनिटी ने डीप एमिशन कट्स नहीं किए इस डिकेड के अंदर और ये सोचा कि आगे आने वाले समय में हम टेक्नोलॉजी से एमिशन कम करेंगे, तो हम दो डिग्री सेंटीग्रेड को क्रॉस कर जाएँगे और इसका इंपैक्ट इतना खतरनाक होगा, इतना ज्यादा इरिवर्सिबल होगा कि उस समय पे हम इसको संभाल नहीं पाएँगे। ऐसे बहुत सारे ग्लोबल कार्बन सिंक एलिमिनेट हो जाएँगे, बहुत सारे जो फॉरेस्ट है वो डेड हो जाएँगे, बहुत सारे वाटर बॉडीज डेड हो जाएँगी और ये forest water bodies green house gas emissions के सोर्स सॉरी सिंक की तरह काम करती हैं। एक बार सिंक खत्म हो गया तो और बहुत सा ग्रीन हाउस गैसेस हमारे एटमॉस्फेयर में पहुँच जाएँगे, एक्सक्रूशिएटिंग और एक्सकाकर्बेटिंग इफेक्ट डालेंगी, हमें कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये जो प्लानिंग बना के चल रही है ना दुनिया भर की कंट्रीज एक्सपर्ट कि दो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर ओवरशूट होगा फिर इसके नीचे आ जाएगा, ये प्लानिंग फेल भी हो सकती है, क्योंकि जैसे ही दो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर ओवरशूट हुआ कुछ ऐसी चीजें होंगी जो हमारी पहुँच के बहुत बाहर होंगी।
GS paper three climate change में न्यूज़ आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज़ है चिन कुरिंजी को क्लाइमेट चेंज से बचाओ। अब ये क्या है? देखिए शेंडुर्नी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहाँ पे एक स्पेशीज पाई जाती है ग्लूटा ट्रेवेनकोरिका। ये पर्टिकुलर स्पेशीज एंडेमिक है अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व में और वहाँ पे इसको लोकली बोला जाता है चेन कुरिंजी। ये पर्टिकुलर जो स्पेशी है ये बिलोंग करती है एनाकर्डिसे फैमिली को, और आप कह लो कि ये जो अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व है, यहाँ की जो साउदर्न पार्ट्स है जहाँ पे आर्यन काबू पास पाया जाता है, वहाँ पे ओवरऑल बहुत हद तक ये स्पेशीज पाई जाती है। कौन सी? चेन कुरिंजी। अब ये जो पर्टिकुलर चेन कुरिंजी जिसको आप ग्लूटा ट्रेवेनकोरा भी बोलते हो, उसका साइंटिफिक नेम है, ये बहुत सक्सेप्टेबल है क्लाइमेट चेंज को। ओवरऑल इस स्पेशीज के अभी तो appropriate amount of trees number बताए जा रहे हैं, लेकिन ऐसा बताया जा रहा है कि आगे आने वाले समय में इस पर्टिकुलर ट्री स्पेशीज की जो नंबर है वो गिरेंगे। यहाँ पे आपको नजर आ रहा है राइट में ग्लूटा ट्रेवेनकोरिका, जिसको आप चेन कुरिंजी भी बोलते हैं। क्या है कि ओवरऑल इस ट्री की फ्लावरिंग और फ्रूटिशन रेट कम होता नजर आ रहा है। इस पर्टिकुलर ट्री का इमरजेंसी रीस्टॉकिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। एक डिग्रेडिंग और निगेटिव स्टेट में जा रहा है ये ट्री, और अगले 25 सालों में बहुत बड़ी क्वांटिटी में इस पर्टिकुलर ट्री स्पीशीज के नंबर कम हो सकते हैं, ऐसा यहाँ पे अनुमान लगाया जा रहा है अलग-अलग एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट के द्वारा। ये जो ट्री है ये पोनमुड़ी के इलाके में जो शोला फॉरेस्ट है वहाँ पे ये पाया जाता है। ओके, इसका जो पॉलिनेशन है वो थोड़ा मुश्किल है, इसका जो हैबिटेट है वो डिप्रेशन को फेस कर रहा है। यहाँ पे फॉरेस्ट ऑफिशियल्स का ये कहना है कि इस पर्टिकुलर ट्री के अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है, ठीक है ना, ये ब्लड प्रेशर को लो करता है, आर्थराइटिस को ट्रीट करता है, तो इस ट्री को मतलब ट्री को सपोर्ट करना जरूरी है, रीस्टॉक करना जरूरी है, जो कि मेडिसिनल पर्पसेस के रिस्पेक्ट में भी इंपॉर्टेंट है, साइंटिफिक पर्पसेस के रिस्पेक्ट में भी ये इंपॉर्टेंट है, और ओवरऑल देखा जाए तो लोकल इकोलॉजी के लिए भी ये उतना ही इंपॉर्टेंट है। अगर देखा जाए तो कुछ कंजर्वेशन मेजर्स यहाँ पे लॉन्च किए गए थे डिपार्टमेंट के द्वारा, जैसे कि for example H N Koil forest division में एक सेव कुरुंजी नाम का कैंपेन शुरू किया गया। ये कैंपेन क्या करता है कि हजारों की तादाद में इस पर्टिकुलर ट्री की सैपलिंग्स को लगाता है ताकि आगे आने वाले समय में नए चिन कुरुंजी नाम के जो ट्रीज हैं वो पैदा हो सके। इसके लिए एक प्रॉपर अवेयरनेस कैंपेन शुरू किया गया पचहत्तर स्कूलों में, कोलम और पथनमितिता डिस्ट्रिक्ट्स में। तो बेसिकली जो लोकल इकोलॉजी है, लोकल एनवायरमेंटल इंथुजियास्ट है, जो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन है, वो पूरे एफर्ट्स कर रही है कि इस पर्टिकुलर ट्री की जो ओवरऑल क्वांटिटी है वो कम ना हो, जो कि ये लोकल इकोलॉजी के लिए इंपॉर्टेंट है, साइंटिफिक पर्पसेज में इसका यूजेज है, वगैरह वगैरह। जीएस पेपर थ्री बायोडाइवर्सिटी में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है protesters storm Libyan parliament set it ablaze. देखिए लिबियन जो पार्लियामेंट है वहाँ पे प्रोटेस्टर्स घुस गए ईस्टर्न सिटी ऑफ तुब्रुक एक जुलाई को।
और बहुत से आप कह लो पार्लियामेंट के हिस्सों को जला दिया। अब समझिए, लिबिया की राजधानी त्रिपोली है, तोबरुक नहीं है। आपसे एक सवाल है, लिबिया कंट्री की नेबरिंग कंट्रीज़ कौन कौन सी है? नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। और क्या किसी समुद्र के साथ बाउंड्री लगाता है लिबिया? नीचे बताओ। वैसे मैंने पहले इसके नक्शे दिखा रखे हैं, यहाँ पे मैंने इंटेंशनली इसके नक्शे को इंक्लूड नहीं किया, नक्शा यहाँ पे इंक्लूड किया है। ओवरऑल अब सब कुछ आपको देखी गया, ये गल्फ ऑफ सिद्रा वगैरह याद रखिएगा, बट फिर भी इस नक्शे को ऑब्जर्व करके बताइए यहाँ पे कि आपको इसकी बॉर्डरिंग कंट्रीज कौन कौन सी मिल रही हैं। अच्छा, लेक्चर समझाने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं। यहाँ पे दो शहरों के नाम आएँगे, एक त्रिपोली का, एक तोबरुक का। तो मैं बता दूँ, त्रिपोली इस पर्टिकुलर लिबिया के नक्शे में त्रिपोली समवेयर यहां पड़ता है, ये त्रिपोली जहां पे मैंने लाल डॉट लगाया, ठीक है ना। और तोबरुक समवेयर यहां पड़ता है, यहां पे तोबरुक है। समझिए, दो सिटी के नाम बता रहा हूं, लिबिया में यहां त्रिपोली है, यहां तोबरुक है, दोनों ही मेडिटेरेनियन सी के किनारे हैं। अब समझते हैं, वापस आते हैं। त्रिपोली के बजाय तोबरुक के अंदर जो पार्लियामेंट है लिबिया की, वहाँ पे कुछ लोग घुसे और उन्होंने पार्लियामेंट में तोड़ा फाड़ी मचा दी, आग लगा दी। गुस्सा आ गया लोगों को, लोगों को गुस्सा आ रही है कि लिविंग कंडीशंस इतनी खराब हैं, पॉलिटिकल डेडलॉक है, लोगों के लिए काम क्यों नहीं कर रहे हो। ब्लैक स्मोक निकल रही थी पार्लियामेंट से, टायर और कारों को जला दिया गया, कंपाउंड गेट को तोड़ते हुए बुलडोजर से घुस गए यहाँ पे प्रोटेस्टर्स और अंदर आग लगा दी, कंस्ट्रक्शन टूल से दीवारें तोड़ने लगे, प्रॉपर बवाल मच गया। हालाँकि वीकेंड था, फ्राइडे था, तो वो बिल्डिंग खाली थी, उसमें कोई था नहीं। अब आपको समझना पड़ेगा, एक तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये बैठता है कि भाई ये जो लिबिया है इसकी राजधानी जब त्रिपोली है तो तोबरुक में बवाल क्यों हो रहा? उसका रीजन ये है कि जब से मोहम्मद कद्दाफी को हटाया गया लिबिया के अंदर से, उसके बाद से लिबिया के अंदर सिविल वॉर की कंडीशन आ गई और दो ग्रुप उठ के निकल के आ गए हैं लिबिया के अंदर। एक ग्रुप का जो आप कह लो हेडक्वार्टर है वो है तोबरुक में, इसको बोला जाता है लिबियाज हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स। ये त्रिपोली से लगभग 1000 किलोमीटर दूर है, ठीक है ना। और जो त्रिपोली के अंदर पार्लियामेंट है इसको आप बोलते हो हाई काउंसिल ऑफ स्टेट, ये एक अलग लेजिस्लेचर है। तो अब आप कह लो कि दो पावर सेंटर उभर के आ गए हैं लिबिया के अंदर, एक की पार्लियामेंट है आपकी कहां पे, त्रिपोली में, एक की है आपकी तोबरुक में, और ये दोनों आपस में लड़ते रहते हैं कुत्ते बिल्ली की तरह कि हम है रिप्रेजेंटेटिव लिबिया के, हम है रिप्रेजेंटेटिव लिबिया के। और लिबिया के लोग बोल रहे हैं कि गधों तुम दोनों में से कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, हमें हमारा रहने का ठीक तो क्योंकि देखिए दोनों खेमे आपस में लड़ रहे हैं, पॉलिटिकल डेडलॉक चल रहा है, लोगों के लिए कोई काम नहीं कर रहे हैं। भैया इतनी गर्मी पड़ रही है वहाँ पे लिबिया में, पावर कट्स हो रही, बिजली आ ही नहीं रही है, ऑयल है ही नहीं लोगों के लिए। जो प्रोटेस्टर्स हैं वो चिल्ला रहे हैं कि भैया हमें लाइट दो। जब कद्दाफी था तो एक राजा था, तो एक राजा थोड़ा बहुत तो लोगों के लिए कर देगा। यहाँ पे दो अलग अलग राजे हैं, प्रॉपर डेमोक्रेसी भी नहीं है, ना प्रॉपर डिक्टेटरशिप है, बिल्कुल केओस है, लोगों के लिए कोई काम कर ही नहीं रहा है। तो पार्लियामेंट में घुस के चीजें जला दी गई।
तो त्रिपोली बेस्ड जो गवर्नमेंट है, उसके हेड है अब्दुल हामिद दबाया। इन्होंने बोला कि प्रोटेस्टर्स ने बड़ा अच्छा किया तोबरुक के अंदर घुस के पार्लियामेंट भगा दी। क्योंकि तोबरुक के पार्लियामेंट के जो लीडर हैं, जिनका नाम है आपका खालिफा, सॉरी, खलीफा हफ्तार, ठीक है ना, और फाती बशागा। फाती बशागा कह सकते हो ईस्टर्न जो तोबरुक वाली सरकार है उसके लीडर है, उसके इंटीरियर मिनिस्टर है। तो फाती बजागा का जो सेंटर ऑफ पावर है तोबरुक, यहाँ पे घुस के पार्लियामेंट को आग लगा दी। तो त्रिपोली के पार्लियामेंट के जो हेड हैं वो बड़े खुश हो गए, जिनका नाम है अब्दुल हामिद दबाया। ये अब्दुल हामिद दबाया और फाती बजागा आपस में एक दूसरे के साथ हमेशा लड़ते ही नजर आते हैं। फाती बजागा बोलते हैं कि मैं हूं लिबिया का रिप्रेजेंटेटिव, अब्दुल हामिद दबाया बोलते हैं मैं हूं। एक त्रिपोली में बैठा है, एक तोबरुक में बैठा है, दोनों आपस में कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ रहे हैं, लोगों के लिए कोई काम नहीं हो रहा। वैसे दिसंबर में, दिसंबर 2021 में प्लानिंग थी कि प्रेसिडेंशियल और पार्लियामेंट्री इलेक्शन करवाए जाएंगे लिबिया के अंदर, बट कोई इलेक्शन यहां पे नहीं हुए। क्यों इलेक्शन नहीं हुए? क्योंकि भैया कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कौन सा कैंडिडेट खड़ा होगा, किस पॉलिटिकल पार्टी को किस जगह पे कितना रिप्रेजेंटेशन मिलेगा, पावर शेयरिंग किस हिसाब से होगी, प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा, बाकी मिनिस्टर्स कौन बनेंगे, किसके पास कितनी ताकत होगी, प्राइम मिनिस्टर के पास, प्रेसिडेंट के पास, ये कुछ डिफाइंड ही नहीं है। इस बात को लेके जो दोनों पॉलिटिकल खेमे हैं इनके बीच में डीप डिसेंशन है और वो अपने डिसेंशन को ही सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे हैं। लोगों के लिए काम करना तो दूर की बात है, लोगों के लिए तो काम आप तब करोगे ना जब आप अपने इंटरनल पॉलिटिकल डिस्प्यूट्स को सॉर्ट आउट कर सको, वो ये कर ही नहीं पा रहे हैं। यूनाइटेड नेशंस ने 30 जून को बोला कि जो राइवल लिबियन इंस्टीट्यूशंस है ये ओवरऑल बातचीत करने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन इस बातचीत के बाद भी ये अपने की डिफरेंसेस को सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे हैं, ये डेडलॉक को यहाँ पे हटा ही नहीं पा रहे हैं। थोड़ी बहुत प्रोग्रेस पिछले साल हुई थी और ऐसा लगा था कि लिबिया के अंदर इलेक्शंस होंगे, लेकिन एंड टाइम पे सब कुछ यहाँ पे बिगड़ गया, कोई प्रेसिडेंशियल वोट यहाँ पे हो नहीं पाया। और यूएन की जो टॉप लिबिया एनवॉय है, यूनाइटेड नेशंस ने अपना एक रिप्रेजेंटेटिव भेज रखा है लिबिया में कि जाके भैया बातचीत करके सुलटाओ, स्टेफनी विलियम्स, इन्होंने बोला है कि अभी भी चीजें बहुत प्रॉब्लमेटिक हैं, ग्राउंड लेवल पे इलेक्शन के पैरामीटर डिसाइड हो पाएंगे, कौन पावर शेयर करेगा कौन नहीं करेगा ये डिसाइड हो पाएगा, इसके चांसेस बहुत ज्यादा कम है। ठीक है, चूंकि समझिए बशाका जो कि तोबरुक में बैठे हैं, ये बोल रहे हैं मैं प्राइम मिनिस्टर, दिबाया प्राइम मिनिस्टर नहीं, दिबाया बोल रहा है मैं प्राइम मिनिस्टर, दोनों एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। इनफैक्ट मैं बताऊं, ये जो बशागा तोबरुक में बैठे हैं, इन्होंने त्रिपोली में घुसने की कोशिश की मई में, लेकिन इनको घुसने नहीं दिया गया। किसके द्वारा? दिबाया के द्वारा। और उसके बाद अक्सर कर इन दोनों के जो सपोर्टिंग ग्रुप्स है वो भी आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं, वायलेंस करते रहते हैं, तो डिस्टर्बेंस काफी फैला हुआ है। लोगों के लिए यहाँ पे कोई भी काम नहीं कर रहा, तो लोग अब सड़कों पर उतर आए हैं, तोड़फोड़ मचा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि तोड़फोड़ केवल तोबरुक में होगी, ये त्रिपोली की पार्लियामेंट तक भी पहुंच सकती है। लोग खुलेआम सड़कों पर आके दिबाया और बशागा दोनों के पुतले जला रहे हैं, दोनों को गरिया रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, लेकिन ओवरऑल ग्राउंड लेवल पे कुछ भी सॉल्व नहीं हो। फिर जो लिबिया की नेशनल ऑयल कॉर्पोरेशन नाम की कंपनी है, इसने बोला कि 30 जून को इन्होंने अनाउंस किया कि हमें साढ़े तीन बिलियन डॉलर के नुकसान हुए। ये ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं, गैस एक्सपोर्ट करते हैं। अब पहले जो इनका एक्सपोर्ट था वो था लगभग आप कह लो कि 12 लाख बैरल्स पर डे के लगभग।
लेकिन अब तीन लाख पैंसठ हजार से चार लाख नौ हजार बैरल्स पर डे ही एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं। आठ लाख पैंसठ हजार बैरल्स पर डे का इनको नुकसान हो रहा है, एक्सपोर्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। प्लस डोमेस्टिक प्रोडक्शन के लिए भी ये लोग गैस प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं। लिबिया में हर दिन बारह-बारह घंटे के इलेक्ट्रिसिटी कट्स हो रहे हैं और पॉलिटिशियंस लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बजाय आपस में कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ रहे हैं। जिस पे बटू इंटरनेशनल न्यूज में आपको चीज काम आएगी। So thank you for watching friends, I hope कुछ ना कुछ आपको यूजफुल यहाँ पे जानने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।